दोस्तों, आज की वीडियो में हम जानेंगे कि आप बजाज फिनसर्व से अपना पर्सनल लोन कैसे अप्लाई करेंगे। इसके लिए आपको सिंपली गूगल पे सर्च करना है bajaj Finserv Personal Loan, ठीक है। सर्च करने के बाद पहले नंबर पे इनकी ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक आ रहा है, आपको इस पर टिक करना है। इसके बाद आपके सामने ये वाला पेज ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए पर्सनल लोन वाला सेक्शन है, इसमें नीचे आना है आपको। तो यहाँ पे देखिए मेंशन है कि आप यहाँ से चालीस लाख रुपए तक का लोन अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे एंटर लोन अमाउंट अड़तीस लाख रुपए मेंशन है। तो मैं आपको फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे एक लाख रुपये ऐड करके दिखाता हूँ। तो मैंने यहाँ पे एक लाख रुपए ऐड कर दिए हैं। अब नीचे देखिए तीन तरह के, यानी कि तीन तरह के Loan Type आपको यहाँ पे मिल जाते हैं। तो पहला है हमारा टर्म लोन, ठीक है। यहाँ पे हमें बारह महीने से लेके बहत्तर महीने तक का ऑप्शन मिल जाता है। तो मैंने बहत्तर महीने वाला सेक्शन सेलेक्ट कर रखा, तो यहाँ पे दो हज़ार चौंतीस रुपये की बहत्तर ई एम आई है हमारी। और ऐसे ही मैं बारह महीने पे टिक करता हूँ तो आठ हज़ार नौ सौ पचपन रुपये की हमारी ई एम आई बनती है, ठीक है। तो ये हमारा पहला टाइप है। सेकंड टाइप है हमारा फ्लेक्सी हाइब्रिड। तो फ्लेक्सी हाइब्रिड में हमें क्या होता है, तो हमारे यहाँ पे बारह, चौबीस, छत्तीस महीने का ऑप्शन नहीं मिलता, हमें केवल तीन महीने के ऑप्शन मिलते हैं, बहत्तर, चौरासी और छियानवे, यानी कि सेवेंटी टू, एटी फोर और नाइन्टी सिक्स, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है, जो स्टार्टिंग के, जैसे मैं बहत्तर महीने सेलेक्ट कर लेता हूँ, तो स्टार्टिंग के जो चौबीस महीने होते हैं बारह सौ पचास रुपये की ई एम आई होती है, और इसके बाद जो हमारे बचते हैं अड़तालीस महीने, उसमें सत्ताईस सौ तिरासी रुपये की यहाँ पे हमारी ई एम आई होती है, ठीक है। यानी कि दो भागों में आपकी ई एम आई यहाँ पे कन्वर्ट हो जाती है, तो आपको यहाँ पे ये बेनिफिट मिल जाता है, ठीक है। इसे हम बोलते हैं हाइब्रिड। जैसे आपने हाइब्रिड मोबाइल फोनों में भी देखा होगा, एक सिम लग जाता है, एक मेमोरी कार्ड लग जाता है, यानी कि दो ऑप्शन मिलते हैं। तो इसी तरीके से आपको ई एम आई में भी यहाँ पे फ्लेक्सी हाइब्रिड का ऑप्शन मिलता है, यानी कि दो तरह की ई एम आई आप यहाँ पे पेड कर सकते हैं। थर्ड टाइप है हमारा फ्लेक्सी टर्म, यानी कि टर्म के ही होता है ये। तो यहाँ पे हमें वापस से बारह महीने से लेकर बहत्तर महीने तक का ऑप्शन मिल जाता है। तो यहाँ पे बहत्तर महीने में हमारी इक्कीस सौ पंद्रह रुपये की ई एम आई बैठती है, ठीक है। थोड़ा सा नीचे आएंगे, इसकी एक कंडीशन है, यहाँ पे आपको फीस पे करनी पड़ती है जो कि अलग से होती है, यानी कि फ्लेक्सी फीस यहाँ पे लग रही है उन्नीस सौ निन्यानवे, ठीक है। लेकिन इस फीस को यहाँ पे अगर ये लगती है तो हमें क्या बेनिफिट मिलता है इसके बदले, हम कभी भी, हमारे पास जब भी पैसों का इंतजाम हो जाता है तो हम फोरक्लोज कर सकते हैं अपनी ई एम आईज़ को। तो वापस से मैं फर्स्ट वाली टाइप पे आ जाता हूँ, यानी कि टर्म लोन पे आ जाता हूँ। तो यहाँ पे मेरे को सेवेंटी टू मंथ जो हमारे हैं वो ठीक लग रहे हैं। तो यहाँ पे दो हज़ार चौंतीस रुपये की हमारी ई एम आई है, ठीक है। तो फिलहाल मैंने एंटर करा यहाँ पे एक लाख रुपये, और इसके बाद जो हमारा ऑफर आता है वो हमें आगे पता चलेगा क्या ऑफर आता है, कितने महीने और कितने रुपये का ऑफर आता है, ठीक है। तो फिलहाल नीचे आएंगे तो यहाँ पे देखिए बिल्कुल प्रॉपरली मेंशन है कि ई एम आई हमारी सेवेंटी टू मंथ की है, दो हज़ार चौंतीस रुपये की, और यहाँ पे जो इंटरेस्ट रेट है हमारा थर्टीन पॉइंट फाइव है। यहाँ पे आप लोन समरी चेक करेंगे। इसके बाद बिल्कुल नीचे आएंगे, इसके बाद बिल्कुल नीचे आएंगे और अप्लाई वाले ऑप्शन पर टिक करेंगे। इसके बाद आपके सामने ये वाला पेज ओपन हो जाएगा। आपको एंटर करना है आपका mobile number, term and condition पे टिक करना है, गेट ओ टी पी पे क्लिक करना है। इसके बाद आपके मोबाइल नंबर पे एक ओ टी पी आएगा, ओ टी पी फिल करके आपको सबमिट करना है। इसके बाद आपको एंटर करनी है आपकी पर्सनल डिटेल, ठीक है। सबसे पहले फुल नेम, और इसके बाद आपका जेंडर, इसके बाद आपकी डेट ऑफ बर्थ, इसके बाद परमानेंट अकाउंट नंबर यानी कि पैन कार्ड का नंबर। सारी detail as per PAN card और आधार कार्ड होनी चाहिए। इसके बाद नीचे आएंगे तो यहाँ पे ऑप्शन आ रहा है select employment type, self employed और सैलरीड। अगर आप सैलरीड पर्सन हैं और यहाँ पे आप सैलरीड टिक करते हैं तो आपके पास जो कंपनी की ऑफिशियल मेल आईडी है वो होनी ज़रूरी है, नहीं तो आप सेल्फ एम्प्लॉयड भी टिक कर सकते हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ पे फिलहाल सेल्फ एम्प्लॉयड टिक कर देता हूँ। इसके बाद जीएसटी नंबर ये हमारा ऑप्शन है, छोड़ दीजिए इसे। इसके बाद आपको आपके एरिया का पिन कोड एंटर करना है, इसके बाद सिटी एंटर करनी है और टर्म एंड कंडीशन पर टिक करना है, इसके बाद कंटिन्यू करना है। अब यहाँ पे पूछा जा रहा है ऐड एम्प्लॉयमेंट डिटेल, ठीक है। सबसे पहले आपका कंपनी नेम, इसके बाद नेचर ऑफ बिजनेस, मैन्युफैक्चर है, इसके बाद कॉन्स्टिट्यूशन, ये आपको इंडिविजुअल यहाँ पे सिलेक्ट करना है। इसके बाद नीचे आना है अब हमें पूछा जा रहा है ईयर ऑफ इनकॉर्पोरेशन, यानी कि किस ईयर से आप अपना बिजनेस कर रहे हैं, ठीक है। तो आपको यहाँ पे मेंशन करना है। इसके बाद एनुअल टर्नओवर, ये आपको यहाँ पे मिनिमम पाँच लाख रुपए एंटर करना है। इसके बाद मैक्सिमम जितना भी आप यहाँ पे एंटर कर सकते हैं, ओके। इसके बाद यहाँ पे is your residential address and business location the same, अगर येस तो ठीक है, नहीं तो नो कर दीजिए। तो येस है मेरी सेम है। इसके बाद नीचे पूछा जा रहा है your total monthly loan EMI, अगर इसके अलावा आपका पहले से कोई लोन चल रहा है उसकी कितनी ईएमआई आप पर मंथ पे करते हैं वो आप यहाँ पे एंटर करेंगे, नहीं चल रहा तो जीरो करेंगे। इसके बाद कंटिन्यू करेंगे। आपको अपने ऑफिस का प्रॉपर एड्रेस यहाँ पे मेंशन करना है, अगर वो सेम है तब भी आपको यहाँ पे मेंशन करना है, ओके, यानी कि Home address पे सेम है तब भी। प्रॉपर एड्रेस फिल करने के बाद नीचे आना है, सिटी वगैरह एंटर करने के बाद आपको कंटिन्यू करना है। अकाउंट वेरिफिकेशन इन प्रोग्रेस, सबसे पहले आपको इनकम वेरिफिकेशन अपनी कंप्लीट करनी है, तो आपको कंटिन्यू करना है नीचे। इसके बाद आपको इनकम वेरिफिकेशन करनी है, चाहे आप सैलरीड हो या फिर सेल्फ एम्प्लॉयड हो, ठीक है, दोनों का प्रोसेस लगभग सेम सही है। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, कंटिन्यू करना है। इसके बाद आपको अपना Bank account सिलेक्ट करना है, इसके बाद कंटिन्यू करना है। तो जैसे मेरा एच डी एफ सी Bank में अकाउंट है, मैंने यहाँ पे सिलेक्ट कर लिया। अब गेट ओ टी पी पे टिक करना है। ओ टी पी आने के बाद ओ टी पी फिल करेंगे, इसके बाद सबमिट करेंगे। इसके बाद यहाँ पे आपका Bank account नंबर शो करेगा, ओके। आपको वापस से गेट ओ टी पी पे टिक करना है, वापस से एक ओ टी पी आएगा, ओ टी पी फिल करना है, इसके बाद सबमिट करना है। इसके बाद जो भी आपकी बैंक स्टेटमेंट होती है वो यहाँ पे शो हो जाएगी और आपको क्या करना है, सभी परमिशन को अलाउ करना है और नीचे देखिए गिव कंसेंट पे टिक करना है। Your consent was received successfully. इसके बाद आपके सामने ये वाला पेज ओपन हो जाएगा। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है ऑफर डिटेल, ठीक है, great news you have an upgrade offer. अगर आपको एक लाख रुपए का लोन चाहिए था तो आपको यहाँ पे अपग्रेड ऑफर मिल रहा है। यहाँ पे आपको टोटल चार लाख सोलह हज़ार छः सौ साठ रुपये का लोन मिल रहा है, ठीक है। अगर आपको इतने ज़्यादा की ज़रूरत है तो आप यहाँ से इंस्टेंट अप्लाई कर सकते हैं, आपके बैंक में ये अमाउंट ट्रांसफर कर दिया जाएगा, ठीक है। यानी कि जरूरी नहीं है कि आपने स्टार्टिंग में एक लाख करा था तो आपको एक लाख ही लेना है, आप यहाँ पे अपग्रेड भी कर सकते हैं अपने ऑफर को, आपकी एलिजिबिलिटी है, ठीक है। तो यहाँ पे एडिट डिटेल का ऑप्शन आ रहा है, इस पर टिक करेंगे। तो मैंने यहाँ पे एडिट कर लिया अपना अमाउंट, मेरे को केवल एक लाख रुपए ही चाहिए, तो एक लाख रुपए यहाँ पे मैंने एंटर कर दिए। अब नीचे जो टेनर है वो हमारा चेंज हो गया है, हमें दो ऑप्शन मिले, सत्ताईस महीने का और उनतालीस, यानी कि ट्वेंटी सेवन मंथ और थर्टी नाइन मंथ। तो मेरे को मैक्सिमम चाहिए तो मैं थर्टी नाइन मंथ को यहाँ पे सिलेक्ट करता हूँ और ई एम आई है मेरी चार हज़ार एक सौ छप्पन रुपये की, ओके। तो मेरे को कंटिन्यू करना है। इसके बाद आपके लोन की सारी समरी यहाँ पे शो हो जाएगी। यहाँ पर आपका रिक्वेस्टेड लोन अमाउंट है एक लाख रुपए, जिसकी प्रोसेसिंग फीस लग रही है हमारी चार हज़ार इक्यानवे रुपये, ओके। टोटल लोन अमाउंट नीचे आ रहा है आपका। सब कुछ क्रॉस चेक करने के बाद आपको सिंपली कंटिन्यू करना है। इसके बाद केवाईसी डिटेल, ठीक है, आपका जो Home address है वो यहाँ पे शो करेगा और अगर ये कंफर्म है तो आप येस करेंगे। इसके बाद कंटिन्यू करेंगे। कंप्लीट आइडेंटिटी वेरिफिकेशन, ठीक है, आपको अपनी एक सेल्फी अपलोड करनी है यहाँ पे, तो आप क्लिक का सेल्फी पे टिक करके सेल्फी अपलोड करेंगे। इसके बाद कंटिन्यू करेंगे। कंप्लीट योर केवाईसी जो हमारे डिजी लॉकर के थ्रू होगी, हमें कंटिन्यू करना है। आपको अपने आधार कार्ड का नंबर एंटर करना है, इसके बाद नेक्स्ट करना है। आधार से लिंक मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आएगा, ओटीपी फिल करके सबमिट करना है। इसके बाद आपको अपना डिजी लॉकर का पिन एंटर करना है। अगर आपको याद है तो ठीक है, अगर आप भूल गए हैं तो नीचे फॉरगॉट माई पिन का ऑप्शन आ रहा है। जब आप इस पर टिक करेंगे तो आपको अपनी date of birth as per Aadhaar card यहाँ पे एंटर करनी है। सबसे पहले डेट, फिर मंथ, फिर ईयर, ठीक है। इसके बाद आपको न्यू पिन एंटर करने का ऑप्शन मिल जाएगा, ठीक है। अगर आपको पहले से पता है तो आप एंटर करके सीधा डन कर दीजिए।
इसके बाद सबसे नीचे अलाउ कर दीजिए। अब आपको ऐड Bank का ऑप्शन मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपको वही Bank account ऐड करना है जिसमें आपको अमाउंट ट्रांसफर करवाना है, ठीक है। सबसे पहले Bank नेम, फिर आपका bank account number, detail fill करके आपको सिंपली सबमिट करना है, ठीक है दोस्तों। इतना सा प्रोसेस था हमारा, मैक्सिमम पाँच से दस मिनट का प्रोसेस है। जो भी आप अकाउंट की डिटेल एंटर करेंगे एक से दो दिन के अंदर, या फिर कभी-कभी क्या होता है चौबीस घंटे से पहले ही आपका जो अमाउंट है आपके Bank में ट्रांसफर कर दिया जाएगा। और यहाँ पे पूरे एक महीने का आपको टाइम मिलता है, टाइम पीरियड मिलता है। जितने भी आप मंथ सिलेक्ट करते हैं आपका इसमें किसी भी तरह कोई एक्स्ट्रा चार्ज नहीं करता है। मैंने सुना है जो बजाज की जो फर्स्ट ई होती है उसमें लगभग सौ या डेढ़ सौ रुपये फर्स्ट ई में एड ऑन होते हैं, इसके अलावा कोई भी चार्ज नहीं लगता, ठीक है ना। तो मेक श्योर आपको बजाज फिनसर्व से पर्सनल लोन लेने का जो तरीका है वो समझ में आ गया होगा। बाकी आपको इससे रिलेटेड किसी भी तरह की क्वेरी है तो आप मुझसे comment बॉक्स में पूछ सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं एक नई वीडियो में। तो guys thanks for watching this video, subscribe this channel.